थोड़ा सा प्रोग्राम हमारे लिए अलग तरह का है, क्योंकि इस तरह की प्रोग्राम हम जनरली आते भी नहीं है और ना हमारा कोई बहुत इंटरेक्शन इस तरह के लोगों से होता है। लेकिन जो फील्ड है और जिस तरह का वर्क हम करते हैं वो आम पब्लिक से जुड़ा हुआ वर्क है। मान लीजिए आप साहित्यकार लोग हैं, मैडम ने भी इस तरह के डिपार्टमेंट में वर्क किया है। हमारे सिंगर साहब जो हैं अच्छे गाने गाए उन्होंने, इसका भी हमने आनंद लिया, लुत्फ लिया। उनसे कोई बहुत विशेष परिचय भी नहीं रहा, लेकिन थोड़ा बहुत Jaipur के लोगों को हमारे जानते हैं, थोड़ा बहुत सुना हुआ इस तरह के। लेकिन लाइफ में एक चेंज जरूर आया हमारी लाइफ में, और उसका पास्ट मैं बाद में बताऊंगा आपको। वो ये चीज़ है कि ज़िंदगी के इस मोड़ पर हमने धीरे धीरे ये महसूस करना शुरू किया कि शायद ये वाला पार्ट भी लाइफ का बहुत असेंशियल है। अगर आप साहित्यिक लोगों से, सिंगर से जो अच्छा गाना गाते हैं, चाहे वो किसी भी रूप में, हमें ज़रूरत नहीं है कि भाई हम वर्ल्ड लेवल सिंगर के पास ही बैठें। एक आपकी लाइफ में कोई गाने गुनगुनाता है, आपको सुनाता है, तो आपका भी एक मेंटल बर्डन, बहुत सारे काम का प्रेशर धीरे धीरे रिलैक्स हो जाता है। अब रही लाइफ के अचीवमेंट्स की बात, या लाइफ में क्या करना है और क्या माइलस्टोन्स आपने अचीव किए, ये एक बहुत लंबी कहानी होती है। देखिए, हर व्यक्ति के जीवन की एक बहुत लंबी कहानी है, इसको 15-20 मिनट में आप शेयर करके कुछ नहीं बता सकते। उसमें इतने उतार चढ़ाव होते हैं कि किसी ने बहुत कुछ अच्छी कंडीशंस में अचीव किया है, किसी ने कुछ ना होते हुए भी अचीव किया है। लेकिन कुछ लाइफ के टर्निंग पॉइंट्स हैं जो आज मैं अपने बच्चों को सिखाता हूँ जनरली, या फैमिलीज़ में और लोग हमारे पास जो जुड़े हुए हैं बच्चों को भी सिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे भी विषम परिस्थितियाँ हों, आपको उनको पार करके लाइफ में अगर आगे बढ़ने का मोटो सेट है, माइंड सेट, तो आप ज़िंदगी में ज़रूर उस चीज़ को हासिल करोगे। आप कभी आपसे कोई चीज़ दूर नहीं है। मैं आज एक न्यूरो सर्जन के तौर पर वर्क करता हूँ। पहले मैंने SMS में हॉस्पिटल में अपनी काफ़ी सेवाएँ दी, अभी प्राइवेट सेटअप में वर्क करता हूँ, 2-3 हॉस्पिटल्स में सर्जरीज करता हूँ। तो मुझे कभी कभी मैं ये सोचता हूँ, जब अकेला होता हूँ, आने अकेला होने का मेरे पास समय नहीं होता, वो जनरली पब्लिक ऑपरेशन, कल क्या करना है, और बहुत कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट का डॉक्टर हूँ मैं, सिंपल कुछ भी नहीं है लाइफ में। लेकिन फिर भी ये रियलाइज़ करने की कोशिश करते हैं हम कि लाइफ को कैसे अपने बेस्ट तरीके से जिएं, क्योंकि ईश्वर ने आज वहाँ पहुँचा दिया कि जहाँ नाम, जिसके लिए आदमी जनरली परेशान होता है कि भाई मुझे पैसा कमाना है, मुझे अपना नाम करना है, ये सब तो दे दिया भगवान ने। Now I am 42, तो ये सब तो दे दिया भगवान ने। अब इसके बाद चीज़ें होती है कि आपको कैसे सुकून भरी ज़िंदगी को जीना है। इस पे आकर के अब ज़िंदगी धीरे धीरे रुकने लगी है, क्योंकि ठीक है पैसा भी आ जाएगा, सर्जरीज करते हैं हम, पहले सरकारी में करते थे, चलिए आज प्राइवेट में करते हैं, हर चीज़ के चार्ज होते हैं, हॉस्पिटल पे करता है, हम कर ले, वो सब अलग पार्ट है। लेकिन सीखने के लिए हमारे पास क्या है या किसी से अपन क्या सीख सकते हैं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो यही है कि हमको जीवन में, जैसे मैडम ने बताया, मैडम का तो मतलब I am really inspired कि मतलब सारे शादी हो गई है, अब होते होंगे लोगों के टर्निंग पॉइंट्स होते हैं, वो सब चीज़ें आपको सिखाती हैं और आपको अपने जीवन को भी चेंज करने की एक मौका देते हैं। अगर आप कुछ कमी है आपकी लाइफ में, क्योंकि बहुत से लोग बहुत नाम शोहरत पैसा सब कमा लेते हैं और ऐसे बहुत लोग हमारे कॉन्टैक्ट में होते हैं, लेकिन उनका जीवन बहुत बहुत अधूरेपन में रहता है। ये मैंने रियलाइज़ किया, मतलब इस एज पे भी रियलाइज़ किया है। उनके आसपास 2-4 लोग बैठने वाले भी नहीं होते हैं, बड़े बड़े ग्रुप्स हमारे हॉस्पिटल्स के हैं, उनके मालिक होते हैं, 100-100 करोड़ 200-200 करोड़ रुपए हॉस्पिटल्स में इन्वेस्ट कर रखे हैं, वो सब हमारे पास बैठते हैं। लेकिन मैंने उन लोगों में भी रियलाइज़ किया है कि कोई उसमें भी अपने जीवन को बड़े अच्छे तरीके से जी पा रहा है और कुछ इतना अकेलेपन में है कि वो सोचता है कि यार, तब मैं सोचता हूँ कि इसने इतना कमा के भी मान लो अपने से और भी ऊपर है और इसने इतना सारा कुछ भी कर लिया तो क्या है फाइनली, कुछ नहीं है सर। तो जीवन में अपन अपने उसूलों के साथ जिएं, ये भी एक मैंने सीखा। बहुत मौके आए जब जीवन में आपको चीज़ों ने इन्फ्लुएंस करके बहुत सारा पैसा कमाने के मौके दिए, लेकिन नहीं, if you are not influenced by those things, आपको जीवन में लगता है कि यार आपने जो भी किया है वो अपने मेहनत के दम पे किया है और आप जो मुकाम आप हासिल कर रहे हो या करने वाले हो या करोगे वो सब आपकी मेहनत के बदौलत हो रहा है। उसमें कुछ भी आपको फ्री का मिला नहीं है या किसी की आपने चरण वंदना की है उसकी वजह से मिला, सब आपकी मेहनत का रिजल्ट होता है फाइनली। ज़िंदगी की शुरुआत करूँ तो पढ़ाई में मैं शुरू से बहुत अच्छा रहा। अभी मैं बेसिकली थोड़ा इंट्रोडक्शन और दे दूँ, मेरा पूरा नाम डॉक्टर राजवेंद्र सिंह चौधरी है। मैं एक न्यूरो सर्जन हूँ और बेसिकली ब्रेन और स्पाइन की दो तरह की कॉम्प्लिकेटेड सर्जरीज ही Jaipur में करता हूँ। और शायद उम्र मेरी ज़रूर कम है, लेकिन यहाँ पर राजस्थान के अंदर जो मैक्सिमम नंबर ऑफ सर्जरीज मैंने की हैं पिछले 7 सालों में, वो एक अपने आप में रिकॉर्ड है इस पूरे स्टेट में। क्योंकि उस फिगर के आसपास जनरली लोग नहीं आते, they will take time. लोग करते हैं सर्जरीज करते हैं, ऐसी बातें हमारे और साथी लोग हैं अच्छी सर्जरीज करते हैं, लेकिन मेरे सीनियर्स इवन मुझसे सर्जरी सीखने के लिए आते हैं। I like this thing. और उसके लिए ऐसा नहीं है कि वो कोई गॉड गिफ्टेड था कि हमने कुछ सीख लिया, हमने धीरे धीरे अपना को डेवलप किया कुछ सालों में कि भाई जो यहाँ के स्टेट के लोगों को हम बेस्ट दे पाएँ वो हम करने की कोशिश करें। क्योंकि हमारा मेडिकल फील्ड थोड़ा सा महंगा भी है, थोड़े से धक्के खाने का भी है। आप SMS में जाओगे तो वहाँ धक्के ही धक्के मिलते हैं सरकारी सेटअप में। प्राइवेट में भी हालत ये है कि मैं अभी जस्ट यहाँ आने से पहले थोड़ा लेट हो गया, मेरे को 3 बजे आना था, मैं उसमें भी अपनी सर्जरी कैंसिल की आज की। आज एक सर्जरी थी ब्रेन ट्यूमर की, मरीज कोई पता नहीं कहाँ मेरठ से कहीं आया, वो एडमिटेड था, सब कुछ फाइनलाइज था कि भाई इसकी आज सर्जरी होनी है कि सर मेरी तो आज ही करके फ्री करो, 3-4 दिन मुझे वैसे भी रहना। मैंने कहा भाई आज थोड़ा कोई प्रॉपर इन्विटेशन पर प्रोग्राम है, मुझे जाना पड़ेगा। मैं मेरे घर पहुँचता हूँ, नहीं मैं मेरे घर पहुँचता हूँ, उसके बाद सुनिए जीवन कैसा होता है। मैं मेरे घर पहुँचता हूँ, इतने में मेरे साले का फोन आता है, वो खुद कोविड पॉजिटिव है, वैशाली नगर में रहता है, कि जिया जी मेरे फादर इन लॉ है ना, मेरा एक ही साला है, उसके भी फादर इन लॉ को किसी डिपार्टमेंट में ठीक ठाक ऑफिसर है, उनको हार्ट अटैक हो गया अभी 2:20 पर, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो गया। वो सीके बिरला में हैंड टू हैंड उनको लेके गए होंगे, पीछे से मैं पहुंचा, मेरी वाइफ वो कार्डियोलॉजिस्ट है SMS में, वो भी गई, और वो उस डॉक्टर के साथ जो उनको फाइनली ऑपरेट कर रहा था उसके साथ ही OT में थी। तो अभी मैंने बैठे बैठे भी पूछा कि भाई तबीयत तो ठीक है कि साहब? हाँ तबीयत तो ठीक है। तो जीवन है, जीवन के मौके हैं, सबके अपने अपने एक्सपीरियंसेस। एज ए डॉक्टर और शेयर करने वाली बात है, ये कहूँगा कि मैं एक्चुअली डॉक्टर तो बनना भी नहीं चाहता था, जिंदगी के मुकाम ने शायद यहाँ तक पहुँचा दिया। मैं बनना चाहता था IAS, और उसके लिए तैयारी मैंने तब शुरू कर दी थी जब शायद एक प्रॉपर, आज जो हमारे कुछ IAS friends, IPS, बहुत सारे फ्रेंड्स हमारे सर्कल में, वो कहते दादा इतने दिन पहले तो हमने भी तैयारी शुरू नहीं की थी। मैंने जनरली 5th class में, कोई बच्चा सोच नहीं सकता कि यार मेरे को कोई आगे कुछ बनना है तो उसकी तैयारी शुरू कर दूँ, मैंने 5th class में शुरू कर दी थी। फादर CRPF में थे, गैजेटेड पोस्ट पे थे, अपने हम सिंगर भाई साहब बोले जैसे घूमते रहते हैं, फादर आज इधर हैं उधर हैं, बस वही ज़िंदगी निकल गई। काफ़ी जगहों पर हैदराबाद पढ़ा मैं, फिरोजपुर पंजाब, फिर फाइनली 10th 12th के आने के बाद पापा की पोस्टिंग श्रीनगर हो गई। तो श्रीनगर जहाँ पर एक्चुअली पुलवामा अटैक हुआ था, इसके वो इंचार्ज थे इस जगह के।
जो अभी 2014 की बात है, शायद कब की बात है। तो पुलवामा वाली जो प्लेस है उसके पास एक जगह पड़ती है सोपियाँ। वो फाइनली पापा की पोस्टिंग में सोपियाँ हो गई, तब वो कमांडेंट थे यूनिट के, मतलब थोड़ा इंचार्ज इस तरह के थे। तो पापा ने हाथ खड़े कर दिया कि भाई अब तो दादा मैं कहाँ तुम बच्चे सब लोगों को लेके घूमूँ, 3 ब्रदर्स थे हम, कहाँ लेके घूमूंगा, अब तो तुम भरतपुर चले जाओ। तो वो पहली बार ऐसा मौका आया जब इतना सारा घूमने के बाद I went final to Bharatpur, जो अपनी नेटिव प्लेस है, वहाँ पास में मेरा गाँव भी पड़ता है। जाट कम्युनिटी से बिलोंग करता हूँ मैं। उस वक्त ये होता है एग्जैक्टली कि हम लोग वहाँ रहे, थोड़ा पढ़ाई वढ़ाई की, फिर अकेडमिक्स में मैं शुरू में अच्छा था, तो फिर मेरे घर वालों का भाई ठीक है तुझे आईआईटी करनी है। मैंने कहा मेरे को आईआईटी, क्योंकि मेरे मैथ्स वगैरह में हमेशा 100 नंबर आते थे, 99 का भी काम नहीं था कभी। फ्रॉम 5th to 10th her maths के एग्जाम में 100 में से 100 नंबर, मतलब 99 भी अगर कभी आ जाए, मान लो आए नहीं, मुझे याद नहीं है, तो भी दुख होता था कि यार 99 कैसे आ गए, पर मुझे याद नहीं है कि कभी मेरे 99 नंबर। हाँ, और सब्जेक्ट्स में कम हो सकते हैं, हिंदी में मान लो हमारे सर बोले कि जैसे भाई साहित्य पर तो 80 नंबर ही आए, 90 आगे पीछे ऐसे, पर मैथ्स में कभी 100 से नीचे नंबर नहीं आते थे। तो फिर मैंने प्लान किया कि चलो अपन आईआईटी में जाएंगे और आईआईटी के थ्रू आईएएस में जाएंगे। ये कहानी इसलिए सुना रहा हूँ कि जिंदगी के टर्निंग पॉइंट्स हमेशा पता नहीं गॉड डिसाइडेड होते हैं, कैसे होते हैं, ये राम जाने क्यों होते हैं, और वही शायद लाइफ में इस वक्त सुनाने का 10 मिनट में इंपॉर्टेंट टाइम है। तो मैं दिल्ली चला गया। दिल्ली में जो हमारे सीआरपीएफ का सबसे रेपुटेड स्कूल है, जो रोहिणी सेक्टर 14 में सीआरपीएफ पब्लिक स्कूल, ये हमारे सीआरपीएफ का सबसे बड़ा एक ही शायद सिंगल स्कूल होना चाहिए, उस टाइम तो एक ही स्कूल था ये। तो मैं वहाँ चला गया। वहाँ के जो प्रिंसिपल थे वो फिजिक्स के बड़े अच्छे लेक्चरर वगैरह थे, वो प्रिंसिपल बना रखे थे। तो उन्होंने मुझसे सवाल पूछे कुछ, उन्होंने कहा बेटा आपका तो सिलेक्शन हो गया। तो मैथ्स इतनी स्ट्रॉन्ग थी तो उन्होंने सेलेक्ट करके फ्री कर दिया, चलो आप जाइए, हो गया। 3-4 बच्चों का एडमिशन करना था, बाकी सारी सीट्स फुल थी, एडमिशन कर दिया। मैं वहाँ साल भर पढ़ा दिल्ली में, और मैंने आईआईटी की मैं कोचिंग भी ले रहा था, अच्छे मेरी कमांड अच्छी थी मैं सब। मैंने कहा आईआईटी तो अपन पहली बार में क्लियर कर लेंगे, फिर अपन आगे का प्लान करेंगे जो मेन अपन को अचीव करना है। इसी बीच में क्या होता है कि तब मेरे रियल छोटे मामा हैं, वो डॉक्टर हैं, भरतपुर में प्रैक्टिस करते हैं। अगर सर जानते हो तो डॉक्टर अशोक सिंह चौधरी हैं भरतपुर में, फिजिशियन है, ठीक ठाक पुराने रिनाउंड फिजिशियन है। He is my real मामा, छोटे मामा मेरे। और ऐसे तो पढ़े लिखे घर में सारे लोग थे, फादर भी पढ़े हुए थे एक्चुअली, तभी जॉब मिली। मेरे रियल मामा थे, उन्होंने IAS YAS तक भी क्लियर किया, लेकिन कभी इंटरव्यू में रह गए। तो ये था कि भाई तुम चलो दिल्ली पढ़े आए, दिल्ली में फिर पापा ने कहा यार तू हॉस्टल में रहता है, तेरी यहाँ पता नहीं पढ़ाई कैसे चल रही है। मैंने कहा मैं भरतपुर पढ़ लेता हूँ वापस जाके। फिर मैं भरतपुर चला गया। जब मैं भरतपुर वापस 12th में जाने का प्लान किया तो मैं एक बार SMS hospital आ गया। मेरे मामा ने कहा यार तू NDA के एग्जाम देने आ जा चल। मैंने कहा ठीक है मैं सर चलो, मैंने NDA के 2-4 फ्रेंड्स हैं, NDA के एग्जाम दे लेते हैं। NDA के एग्जाम में भी सिलेक्शन हो गया, कोई इतने सिलेक्शन हो चुके हैं मेरे मल्टीपल एग्जाम्स में, NDA में भी हो गया। बोला यार तो जाना है कि अरे मैंने कहा मामा तो वैसे ही देने आया था, फ्रेंड्स आए थे तो मैं भी आ गया चलो। तब मैं मेरे मामा के हॉस्टल में, ये जो अपने SMS के अंदर एक कैंपस में RD hostel बना हुआ है, रेजिडेंट डॉक्टर्स हॉस्टल, इस हॉस्टल में मैं मेरे मामा के पास 4-5 दिन रुका। मैं क्या देखता हूँ कि जो भी आ रहा है नमस्कार। तो 2-3 दिन मैं मामा जी के साथ रहा। मैंने मन में सोचा, मैंने कहा यार कोई IAS अधिकारी भी होता होगा, कलेक्टर भी होता होगा, लेकिन यार ये डॉक्टर का तो सम्मान देखो, 60 साल का आदमी आ रहा है वो भी चरणों में।
50 कार है वो भी पैरों में है। क्षेत्र जहाँ से बिलोंग करते हैं भरतपुर के और भी लोग थोड़े बहुत जानते थे यार, वो भी है। मैंने कहा यार ये प्रोफेशन तो बड़ा तगड़ा है, बहुत अलग है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जानते नहीं थे यार, ठीक है वो अपनी जगह पर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं। तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ वापस भरतपुर, और मैंने अपने प्रिंसिपल को कहा, केंद्रीय विद्यालय वहाँ पर जो है ना सर, केंद्रीय विद्यालय, वहाँ से स्टूडेंट रहा हूँ मैं। तो मैंने मेरे प्रिंसिपल को कहा, मैंने कहा सर मुझे एक्चुअली ना बायोलॉजी सब्जेक्ट चाहिए। बोला यार तू कभी तो IIT की तैयारी करता है बेटा, तेरे सिफारिश से भी आती है कि सर इसको अच्छी पढ़ाई वढ़ाई करवा देना, हमारा इधर से है वैसे। मैंने कहा सर मुझे बायोलॉजी सब्जेक्ट लेना है, मुझे डॉक्टर बनना है। बोला बेटा अब तो पॉसिबल ही नहीं है, तू 12th class का स्टूडेंट हो गया और सितंबर का महीना आ गया, सितंबर या अक्टूबर की बात है ये, अब तो कैसे होगा। तो मैंने कहा सर प्लीज़ कैसे भी मेरे को ना IAS नहीं बनना, मेरे को तो डॉक्टर ही बनना। बोले यार देख करते हैं कोशिश, पर ऐसा होता नहीं है, CBSE board में आपको दिल्ली में सिफारिश हो तो कोई होगा। अब मैं दिल्ली से पढ़ के आया था 11th class में, तो वहाँ एक मेरा फ्रेंड था, उसके फादर DIG थे, वो CRPF school में मेरा क्लासमेट था। मैंने उसको फ़ोन किया, मैंने कहा यार ऐसा ऐसा तेरे पापा कुछ करवा दे तो यार मेरे को बायोलॉजी सब्जेक्ट दिलवा दे। उसके पापा की सिफारिश पर फाइनली CBSE board के चेयरमैन ने ये भी काम कर दिया वहाँ दिल्ली में, मैं बायोलॉजी मिल गई। जैसे मैं पहली बार क्लास में मिला तो हमारी एक मैडम थी, वो क्रिश्चियन थी, साउथ इंडियन। उन्होंने कहा बेटा तुम्हारे तो बायोलॉजी में कुछ नहीं आता तुमको, तुम इसमें पास हो जाओगे क्या, PMT और वो तो चलो आगे की बात है। मैंने कहा मैडम वो भी कोशिश करेंगे। साल भर हमारे थोड़े थोड़े नंबर ठीक ठीक आते रहे, लेकिन जब फाइनली हमारी एग्जाम का नंबर आया तो मेरे अजमेर रीजन में बायोलॉजी में शायद सेकंड हाईएस्ट मार्क्स थे। अजमेर रीजन मतलब एक पूरा जोन होता है हमारे CBSE board में, तो सेकंड हाईएस्ट मार्क्स थे। और जिस लड़की के सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्क्स थे उसके 95 थे, मेरे 94 थे। वो 95 भी इसलिए नहीं हुए मेरे क्योंकि मेरे को प्रैक्टिकल में मैडम ने 30 में से केवल 29 ही नंबर दिए, जबकि 10 लोगों को क्लास में उसने 30 में से 30 दे दिए। और जब मेरे इतने नंबर आए तो बोली कि बेटा मेरे को तो इतना एक्सपेक्टेड नहीं था, मेरे को देखा कि ठीक है तू एवरेज से 75 80 90 नंबर कुछ ले आएगा, पर तेरे 95 मार्क्स मतलब आज। तो ये मेरे लाइफ का एक पॉइंट था कि यार अगर अपन मेहनत करें तो कुछ भी कर सकते। पहले भी मेहनत ही करते थे, लेकिन मैडम ने कहा कि तू उसमें पास होकर दिखा देना, उसमें अपन अजमेर रीजन को टॉप कर रहे हैं। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, ऐसी अपन PMT की तैयारी करते हैं। भरतपुर में रह के मैंने PMT की तैयारी की और कुछ ज़्यादा तैयारी भी नहीं थी, तो भी मेरा वेटिंग में बहुत शुरुआत में आ गया। मैंने कहा अपन घर पर बैठ के कोई कोचिंग, मेरे सारे साथी मुझे छोड़ के कोटा चले गए, तब थोड़ी बहुत कोचिंगें शुरू हुई थी कोटा में। मैंने कहा कहीं नहीं जाएंगे यार, अपन तो यहीं पढ़ेंगे। और मेरा पहले साल जब PMT वगैरह थी तो काफ़ी सारी PMTs में हो गया था। AFMC होती है आर्मी की, उसमें भी हो गया, उधर UP CB हो गया था मतलब। तो फिर मैं राजस्थान में फिर मैं कोटा चला गया। कोटा जाने के पीछे भी कारण था कि SMS तो मिल नहीं रहा था, थोड़ी रैंक SMS वालों से थोड़ी पीछे थी। तो मामा मेरे जो थे फिजिशियन, वो बोले कि यार तेरे को कोटा में मेरे फ्रेंड है, वहाँ असिस्टेंट प्रोफेसर एसोसिएट वगैरह लग रहे हैं, चलो वहाँ भेज देते। मैं चलिए तो वहाँ चले जाएंगे। कोटा में जाके हम पढ़ाई के तौर पर सिंसियर थे, क्योंकि सरस्वती विद्यमान ठीक थी, तो पढ़ाई वढ़ाई में किसी भी एग्जाम में जाते थे, पास टाइम पे हो जाते थे, लेकिन सिंसियरिटी कभी नहीं रही बहुत पढ़ाई को लेकर। ठीक है MBBS वगैरह में क्या है, थोड़ी पढ़ाई थोड़ी मस्ती सब चलती रहती है। लेकिन फिर टर्निंग पॉइंट यहाँ आता है कि हमारी इसके बाद मेडिकल में MBBS के बाद होती है PG। फिर हमने PG के एग्जाम थे अपने MBBS के साथ ही, तो उसमें मेरी रैंक पीछे थी। पीछे का मतलब सब्जेक्ट्स मिल रहे थे लेकिन कोई काम के सब्जेक्ट थे जिनमें अपने को इंटरेस्ट नहीं था, अपना कोई सर्जरी टाइप या ऑर्थोपेडिक्स में इंटरेस्ट था। मैंने कहा ऐसा कुछ मिले तो, फिर नहीं मिला तो मैं उधर उसी टाइम पे मेडिकल ऑफिसर होती है राजस्थान गवर्नमेंट की, उसमें भी नंबर आ गया था, क्योंकि ऐसे दिया था एग्जाम, चलो नंबर आ गया। फिर मैं भरतपुर पोस्टेड हो गया। भरतपुर पोस्टेड हो गया तो वहाँ पे सिनसिन एक जगह सर, सिनसिन एक जगह है वहाँ पर फेमस, जहाँ से पॉलिटिक्स भरतपुर की शुरू होती है, उस जगह पर मैं पोस्टेड हो गया। अब मैं वहाँ गया तो जीवन में ये था कि यार जो भी काम करेंगे ईमानदारी से करेंगे, बाकी डॉक्टर हैं तो ज़िंदगी बढ़िया चलती रहेगी, कहाँ कमी आएगी, अपने दाल रोटी का जुगाड़ बढ़िया हो जाएगा। तो नौकरी लगी नहीं नहीं, मैं गया गाँव में, मैंने क्या देखा कि बहुत सारे लोग यार इलीगल प्रैक्टिस करते हैं गाँव में, आज भी करते हैं, पूरे हिंदुस्तान में करते हैं। जिनका भाई, जिनके घर परिवार में थोड़े बहुत डॉक्टरों को पता है कि नीम हकीम सब जगह आपको कोने कोने में मिल जाएंगे। इतने में Jaipur से एक लेटर आया कि सर क्षेत्र में जितने भी नीम हकीम हैं उनके ऊपर एक्टिव कार्रवाई करो आप। तो मैंने कहा यार ये तो सब लोकल एरिया के अपन हैं, लोकली ये लोग हैं। उधर उस गांव का जो प्रधान था वो भी रिश्तेदार लगता था, उसी गांव से प्रधान था एक्चुअली उस एरिया के, सरपंच था उनका लड़का, वो भी रिश्तेदारी था। लोकल आदमी के लिए सब चीज़ें बहुत रिश्तेदारी वाली हो जाती हैं। तो मैंने कहा कार्रवाई तो करनी पड़ेगी, और जो इलीगल काम करें चलो इनके ऊपर कुछ कार्रवाई करते हैं। मैंने बोल के SHO को बोल के उन्होंने सामान सबका जब्त करवा दिया। करीब 4-5 लोग थे जो इलीगल प्रैक्टिस करते थे। आप मानेंगे नहीं, ये देश का सिस्टम और भाग्य बता रहा हूँ मैं कि मेरे पास शाम होते होते, मतलब मैंने उन 5 लोग जो इलीगल प्रैक्टिस कर रहे थे पिछले 10 साल से, उनको अरेस्ट, सामान, आप किसको क्या इलीगल उसमें फंसवा सकते हो, बस सामान जब्त होता है इन कार्रवाई में, उससे ज़्यादा आप कुछ नहीं करवा सकते। और ना भी करवाने की इच्छा होती कि चलो ठीक है सामान जब्त हो जाए, ये लोग इलीगल प्रैक्टिस बंद कर दें। शाम होते होते क्षेत्र के 3 MLA, मतलब उस पूरे भरतपुर रीजन के, और 2 के लिए कोई बड़े लेवल के क्या छोड़ा, वो आज मिनिस्टर बने बैठे हैं, उन लोगों का फोन आता है कि डॉक्टर साहब यार ये तो अपने आदमी हैं और आप भी अपने आदमी हो, अपना आदमी अपने आदमी को ऐसे ही करेगा तो कैसे काम चलेगा। अब नई नई नौकरी, नई नई कहानियाँ, 24-25 साल की एज, मैंने कहा यार ये तो सिस्टम ही ऐसा है, इसका मतलब पूरा सिस्टम ही करप्ट है। आदमी इलीगल प्रैक्टिस ये कर रहा है, कल को इसके हाथ से कोई मर जाता है, इसको कुछ नहीं आता है, क्या होगा इस देश का। तो इस देश को समझना तो हमने, हम जैसे बुद्धिजीवियों ने 2005-6 में सोचना शुरू कर दिया था कि अंत में इस देश का क्या होगा, क्योंकि सिस्टम ऐसे लोगों के हाथों में है जो सब चीज़ कहना नहीं चाहिए, वो सब राम भरोसे है।
बंदी कर भगवान भरोसे,
देखिए सारी व्यवस्थाएं राम भरोसे हैं, और शायद बहुत सारे प्रोफेशनल्स जो हैं जो अपने अपने फील्ड्स में काम कर रहे हैं, उनका मोटो भी यही रह गया है कि भाई अपनी जेब भरो और अपने आगे बढ़ो।
भगवान
आपकी तरह सोचें कि भाई इस देश के लिए अपन कुछ करते हैं, ऐसी भावना हमारे अंदर आज भी बहुत हैं, बहुत हैं कि यार, क्योंकि वो हम भावना अपने मरीजों के रूप में लेते हैं। जब मैं SMS में जब तक था 2017 तक, एक लंबे पीरियड में मैं वहाँ वर्क किया SMS में, वहाँ फैकल्टी भी रहा, पर मैंने देख लिया कि आपकी भावनाएं अपने लोगों के प्रति अच्छी होती हैं, लेकिन सिस्टम नहीं चाहता कि आपकी भावनाएं भी अच्छी हो, सिस्टम चाहता है कि आप भी सिस्टम जैसे हो जाओ। इसी मजबूरी में होकर के या कुछ भी और स्थिति मान ली, मैंने जॉब छोड़ दी। मैंने कहा यार ये सिस्टम अपने लिए ठीक नहीं है, ये सिस्टम अपन को काम नहीं करने देगा तरीके से, और जो अपन चाहते हैं वैसा नहीं होने देगा। अपन लोगों का भला भी करना चाहें तो ये भला नहीं होने देंगे। यहाँ तो धक्के खाने का सिस्टम है, तो धक्के खिलाते जाओ और आप आगे बढ़ते जाओ, ये सिस्टम है यहाँ तो। और अपन आगे तो बढ़ना चाहते हैं लेकिन लोगों को धक्का नहीं खिलाना चाहते। और ऐसे ऐसे फेज आए जब मैं डॉक्टर भी नहीं था, कुछ नहीं था। आज तो चलो अपन अर्न करते हैं अपने प्रोफेशनल क्वालिटी की वजह से। एक ऐसा फेज होता है जब आपके पास वैसे कुछ नहीं होता, तब भी ज़िंदगी ने इतने मौका दिए कि करोड़ों रुपए, थोड़े बहुत नहीं, कितने करोड़, कितनी ज़मीन है इस Jaipur में बनाने का बहुत मौका दिया किस्मत ने, लेकिन कभी नहीं, नेवर।
अपनी काबिलियत में जिस आदमी को विश्वास होता है उसको किस्मत खुद दे देती है, ज़्यादा उसके लिए तो आपको मुँह नहीं मारना होता। ऐसे भी बहुत मौके आए, क्योंकि मैं अध्यक्ष था, ये बड़ी बड़ी स्ट्राइक आप जो अखबार में पढ़ते हैं, ये इनका नेतृत्व किया है मैंने 10 वर्ष तक, पूरे 10 ईयर्स। लोग बड़े बड़े जो नेता मंत्री बने बैठे हैं वो सोचते थे, या एक दो मुख्यमंत्री भी जो बने बैठे हैं इन सरकारों में, वो सोचते थे कि यार ये आदमी जो भी गड़बड़ करता है ना, ये अपने स्वार्थ और राजनीति के पीछे कर रहा है, इसका मतलब इसका चुनाव और आगे लड़ने की कोई मंशा है कि ये इससे शिफ्ट होते ही कि साहब चलो राजनीति शुरू कर दी। और मैं हमेशा कहता था भाई मेरा कोई स्वार्थ नहीं है, ना मुझे कोई राजनीति करनी, मैं आज पढ़ाई कर रहा हूँ, MCH कर रहा हूँ, इतनी न्यूरो सर्जरी कर रहा हूँ, ये सब इसके लिए कर रहा हूँ। क्या कहना नहीं चाहता, क्या एक वो प्रतिनिधि होता है यार, हाथ जोड़ता है हमारे सामने, क्या वो कहना का MLA होता है, घने MLA आते हैं इधर उधर से फोन करते हैं, डॉक्टर साहब यार प्लीज़ कर देना, इच्छा है तो करूँगा भैया, नहीं तो नहीं करूँगा। लेकिन मकसद किसी को वो नहीं है कि कौन छोटा है और कौन बड़ा है, मकसद केवल इतना है कि ज़िंदगी में आप अपनी चीज़ों को लेकर टिके रहे कि नहीं यार मुझे तो ये फिक्स है, ऐसे ही बढ़ना है, और अपनी काबिलियत के बल पे ही आगे बढ़ना है, इसके अलावा मुझे और चीज़ों में नहीं। ठीक, छोटा 19-20 हर किसी की लाइफ में होता है। अब आती है कि कहानी, जब SMS में हम लोग थे तो क्या होता था। SMS में बहुत सारी बार सरकार को लेकर टकराव हुई, मैं जेल गया हूँ, आपको बता दूँ, फॉर वन डे 2010 में हमारी एक बहुत बड़ी स्ट्राइक होती है पूरी पैन राजस्थान, जिसमें पूरे मेडिकल कॉलेज बंद हो जाते थे। वो भी ज़िंदगी में सुनाने को साथियों को और हम लोग अपने जूनियर्स को सुनाते हैं। वो मैडम एक 2010 में एक स्ट्राइक हुई थी, बहुत बड़ी थी, पूरा मेडिकल सिस्टम राजस्थान में बंद हो गया था। और हम उसके इनिशियल 2-4 दिनों में कुछ नहीं था। मैंने कहा यार देखो मैं प्रेसिडेंटशिप से भी हट गया हूँ, अब मैं तुम्हारा वैसे भी सीनियर हो गया हूँ, तो मुझे सबसे छोड़ो आप। लेकिन सरकार और उनकी पूरी एजेंसी को पता होता है कि यार कौन आदमी है जो अंत में हमारे को सरकार को चैलेंज कर सकता है, उनको सब पता होता है। कोई मशीनरी इतनी हैवी भाई इन लोगों की, तो इनको पता था कि ये आदमी अगर इस खेल में आ गया, ये आदमी दूर रहता है अभी, तो ये आदमी वापस आ गया इन स्ट्राइक स्ट्राइकों की कहानियों में, तो ये पूरा सिस्टम को क्या अपने उसमें ले लेता हूँ, लोग इस पर विश्वास करते हैं आंख बंद करके। और वो दौर भी ऐसा था कि जब अपने लोगों के लिए क्या, डॉक्टर्स के लिए क्या, उनके डिमांड्स के लिए क्या, तो लोग आपके पीछे अंधे हो जाते हैं। जो राघवेंद्र चौधरी ने कह दिया वो फाइनल है ना, इसको अब चीफ मिनिस्टर बदल सकता है ना हेल्थ मिनिस्टर बदल सकता है, कोई नहीं बदल सकता पूरे सिस्टम में फाइनल है मतलब फाइनल है। क्यों? क्योंकि उनको पता है कि ये आदमी अपना सर कटा लेगा लेकिन झुकेगा नहीं, और लोग उसी को फॉलो करते हैं बहुत सी बार, चाहे वो 47 से पहले की आज़ादी हो, चाहे वो आज देश जिस दौर से कर रहा है उसकी आज़ादी हो, वो दोनों फेजेस सेम चलते हैं पैरेलल। फिर ऐसा सर बहुत बार चला, सरकारों से टकराव, ये वो सब कुछ चीज़ें चलती है। लेकिन आज ज़िंदगी के जिस मोड़ पर उसका अच्छा पल ये है कि आज दुनिया को, सिस्टम को, समाज को, अपने मरीजों को बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, एक बहुत अच्छे लेवल की सर्जरी देने की कोशिश करते हैं और अच्छी सर्विसेज देते हैं। इवन मैं बताऊँ आपको जो मेरा एक्सपीरियंस है कि आपको चीज़ें ही सिखाती हैं। हमारा सब्जेक्ट इतना कॉम्प्लिकेटेड होता है कि बहुत सी बार मेरी OT में केस चल रहा होता है मैडम, हमारे जो नॉन मेडिकल फ्रेंड्स हैं उनको मैं सुनाता हूँ, मैंने कहा भाई देख सर्जरी तो सारे करते हैं, तू हड्डी का डॉक्टर है, तू भी ऑपरेशन करता है, तो कैसे जाता होगा ऑपरेशन करने, मस्त हो गया यार, खा लिया पी लिया। मैंने कहा यहाँ तो यार टेंशन होती है, मैं ऑपरेशन करने जाता हूँ ना मैं, तो सामने 24 साल का लड़का होता है कि पूछा कौन है कि साहब एक ही बच्चा है, देख लो डॉक्टर साहब अब इसका जो भी होना जाना है। मैंने कहा यार होना जाना तो ख़राब ही है या अच्छा है, जो भी उसकी स्थिति है, पर करते हैं देखो कोशिश। और आप अच्छे मन से अच्छी भावनाओं से करते हो तो न्यूरो सर्जरी जैसे सब्जेक्ट में जब हमारे धारकर साहब हुआ करते थे, तब बताते हैं कि दो आदमी ऑपरेशन थिएटर में अंदर जाते थे तो एक आता था, एक ऊपर जाता था, यानी 50% लोग ऊपर चले जाते थे, बाहर नहीं आते थे कभी भी। अभी साइंस टेक्नोलॉजी सारी चीज़ें बदली हैं, अभी 100 लोग अंदर जाते हैं, 98 to 99 बाहर आते हैं। मतलब इसलिए नहीं कह रहा कि ऐसा पर्टिकुलर हम भी करते हैं, मतलब हमारे जैसे और भी कुछ लोग हैं जो कर रहे हैं, पैन इंडिया कर रहे हैं, पैन राजस्थान कर रहे हैं, दिल्ली गुड़गांव कर रहे हैं, लेकिन मेडिकल महकमा भी बदल रहा है, चीज़ों के रिजल्ट्स बदल रहे हैं। मैडम का बच्चा कह रहे हैं रेडियोलॉजिस्ट है, तो डायग्नोसिस बदल रहे हैं। आज MRI CT में हम एग्जैक्ट लीजन देख लेते हैं, भाई यहाँ पर ही प्रॉब्लम है, अच्छा इसके बाद। लेकिन ईश्वर आपका साथ कब देता है? जब आप अच्छे होते हो।
आप खुद अच्छे।
मैंने ये सर रियलाइज़ किया लाइफ में कि ज़िंदगी आपको आगे कब बढ़ाती है। हो सकता है आपको बेईमान बना के भी आगे बढ़ा दे, लेकिन वो कितनी स्थिर है इसका पता नहीं है। हो सकता है बेईमान हो जाए आपको, सब कुछ होता है सब कुछ, लेकिन वो कितनी स्थिर है ये पता नहीं है। लेकिन जब आप खुद बहुत अच्छे हो और आपका ट्रैक सही है तो चीज़ें मिलती है, लेकिन उनकी स्थिरता होती है, they have stability. उनमें स्टेबिलिटी आपको हमेशा मिलेगी कि हाँ मेरी चीज़ फिक्स है, अगर ये हल्की सी सरक भी गई ना तो भी मैं ज़मीन पर खड़ा रहूँगा, नीचे नहीं गिरूंगा। और आपके उस सिस्टम में उस चीज़ को अचीव करने के लिए जो टारगेट्स हैं उसमें कहीं भी फ्रॉड है, कहीं भी मिक्सिंग है ना, तो you will definitely collapse, बहुत जल्दी ज़मीन पर आ जाओगे आप। और सर आपकी जो सिस्टम आपने बना रखा है ना वो धराशायी होने में टाइम नहीं लगेगा। तो अभी भी है, इवन मैं सर्जरीज करता हूँ बहुत सी बार, जो हम जनरली उस यंगर जनरेशन को कि क्या होता है मैडम, आप लोग जैसे कलाकारों की भीड़ है तो इसमें जनरली कम पेरेंट्स ऐसे होते हैं या 5% होंगे जो अपने बच्चे को बोले बेटा तू गाना अच्छा गाता है चलो तुझे सिंगर बनाएंगे, चल बेटा तू क्रिकेट अच्छी खेलता है तुझे तेंदुलकर बनाएंगे। नहीं होते। हर आदमी का पहला ध्येय यही होता है अपने बच्चों के लिए भी इवन कि बेटा तुझे कलेक्टर साहब बना देंगे, बेटा तुझे इंजीनियर साहब बना देंगे, बेटा तुझे डॉक्टर साहब बना देंगे, बेटा तुझे अच्छा सीए बना देंगे। मतलब ऐसा प्रोफेशनल जो कि अंत में धन की थोड़ी सी व्यवस्था कर ले, अपना जीवन चला ले, लेकिन ठीक है वो अपना पार्ट। और रहा मैडम मैं जो एक चीज़ बता रहा हूँ सर्जरीज के रिगार्डिंग, हम अपनी सर्जरीज करने जाते हैं, ऐसी ऐसी सर्जरीज होती है कि अगर मेरा हाथ सर्जरी के दौरान ऐसे हिल जाए ना एक बार, मतलब कुछ नहीं है कि इतना हिल जाए, मतलब मुझे 6 घंटे की 8 घंटे की सर्जरी में और एक झपकी आ गई मान लो, आती नहीं है जनरली। ये और बताऊँ मैं आपको, मैं यहाँ से भरतपुर 15 दिन में मरीज देखने जाता हूँ, बहुत भीड़ होती है, 150-200 मरीज होते हैं, उनको निपटाना होता है स्पीड स्पीड से। तो ड्राइवर जाता है तो वो कहता है कि सर, मैंने कहा तू मुझे गाड़ी चलाने दे, वो कहता है कि नहीं सर चला रहा हूँ ना बढ़िया। मैंने कहा तू ज़्यादा स्पीड में चलाता है तो स्पीड से डर लगता है, धीरे चलाएगा नहीं भगा दूंगा। अगर मैं सर 50 किलोमीटर गाड़ी चलाता हूँ मान लीजिए यहाँ से दौसा तक, तो मुझे दौसा के बॉर्डर के आसपास नींद आनी शुरू हो जाती है, मतलब मैं गाड़ी ड्राइव नहीं कर सकता यहाँ से दौसा से थोड़ा सा आगे तक, जबकि मैं 12-14 साल से गाड़ी चला रहा हूँ। लेकिन जब हम सर्जरीज करते हैं तो हम कितने भी थके हुए हों, 2 दिन के, 3 दिन के, 4 दिन के, मतलब ड्यूटीज़ हमने ऐसी की हुई होती है कुछ SMS में जहाँ जहाँ इंस्टीट्यूट से पास आउट होते हैं, 60-60 घंटे की ड्यूटीज़ की जब हम सर्जरी करने जाते हैं उससे पहले तक नींद है, और अब आपको सर्जरी करनी है एज ए इंडिपेंडेंट सर्जन, तो आपको नींद, आपका हार्मोनल लेवल इतना हाई होता है शरीर में, एड्रेनालिन और इनका, कि आपको झपकी का कुछ सोचने नहीं देगा। बस आपको तो ये कि यार इसको जिंदा करके बाहर निकालना है। हो सकता है उसकी मौत हो जाए उस फेज में, हर किसी को आप नहीं बचा सकते, लेकिन हार्मोनल लेवल इतना ही होता है कि लोग मुझसे पूछे यार 6 6 8 8 10 10 घंटे सर्जरी करते हो, आपका होता क्या है उस टाइम पे? मैंने कहा यार उस टाइम तो झपकी का सवाल ही नहीं है भाई, उस टाइम तो दिमाग और वो आदमी और उसके घर वाले ही दिखते हैं बस, कि अगर ये गया तो ये जिंदगी भर रोएंगे और ये बच गया तो इसका घर चलता रहेगा, हमारे ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हमारे ऊपर इसलिए फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि हमारे जैसे सब्जेक्ट की सर्जरी तो हम पूरी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू पे डिस्क्रिप्टेड फॉर्म में करते हैं, यानी कि घर वाले को भी मेंटली समझा देते हैं कि भैया तुम्हारा मरीज कभी भी जा सकता है, he can go at any time, तो they are mentally prepared. ये केवल एक न्यूरो सर्जरी ऐसी विधा है पूरी विधाओं में जिसमें ये सब होता है, बाकी कोई सब्जेक्ट्स नहीं है ऐसे। कार्डियोलॉजी में हमारे मैडम स्टैंड स्टैंड डालती है ऐसे, मैं कुछ नहीं बोला, बोला रूटीन प्रोसीजर है। अभी भी जो करके आए, मतलब साले, खास साले का ससुर, उसकी मैडम उसके दूसरे के ओटी में, मतलब सीके बिरला के हॉस्पिटल में मैडम थी, उसके साथ में जो सर्जन था, मैं दोनों कलीग हैं वापस में, दोनों करके प्रोसेस, मैंने कहा ठीक है, फोन में पूछ लिया सब ठीक है। तो पर हमारी विधा ऐसी है जिसमें फाइनली हमको ये मजबूरी भी सोचने को होती है कि भाई आप अच्छे बने रहो, क्योंकि we are a craft man, कारीगर हैं हम लोग, बीइंग ए डॉक्टर्स और सर्जन खासतौर पर हम क्राफ्टमैन होते हैं। अगर आपकी सोच में, आपके विचारों में कहीं भी मिक्सिंग हो गई तो ईश्वर आपको वो नहीं करने देगा जो आप चाहते हो। तो ये छोटी सी चीज़ है मैडम जिंदगी का।